प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कन्याकुमारी में ध्यान लगा रहे हैं। वे यहां करीब 45 घंटे का वक्त बिताएंगे। पीएम मोदी उसी स्थान पर ध्यान लगा रहे हैं जहां पर स्वामी विवेकानंद ने ध्यान लगाया था। कन्याकुमारी पहुंचकर सबसे पहले समुद्र तट पर पहुंचे। देवी कन्याकुमारी को समर्पित 108 शक्तिपीठों में एक ऐतिहासिक मां भगवती अम्मन मंदिर में उन्होंने पूजा अर्चना की। इसके बाद विवेकानंद रॉक मेमोरियल पहुंचे जहां पर ध्यान लगा रहे हैं। ये पहला मौका नहीं है जब पीएम मोदी चुनाव प्रचार खत्म होने के बाद किसी खास स्थान पर ध्यान लगाने पहुंचे हैं। इससे पहले 2019 में देवभूमि उत्तराखंड के केदारधाम गए थे। यहां भी उन्होंने पास ही स्थित रुद्र गुफा में ध्यान लगाया था। हमारे सहयोगी Ravish Ranjan Shukla हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रवीश, प्रधानमंत्री मोदी का अध्यात्म से खासा जुड़ाव है, इस बात से समझ सकते हैं कि अपना घर त्याग कर सन्यासी बनने निकला एक युवा आज देश का प्रधानमंत्री है, लेकिन अध्यात्म नहीं छूटा। रवीश से हमारा संपर्क टूट चुका है, एक बार फिर से उनसे जुड़ने की हम कोशिश करेंगे, लेकिन ये तस्वीरें आप देखिए, प्रधानमंत्री मोदी, मंदिर और अध्यात्म ये आपस में जुड़े हुए हैं। प्रधानमंत्री मोदी अक्सर जैसे ही चुनावी प्रचार से फ्री होते हैं, वो पिछले बार भी केदारधाम पहुंचे थे, वहां पर गुफा में उन्होंने ध्यान लगाया था। इस बार कन्याकुमारी पहुंचे हैं। पहले उन्होंने अम्मन मंदिर में पूजा अर्चना की, उसके बाद अब वो ध्यान लगाने के लिए विवेकानंद शिला पहुंचे हुए हैं। हमारे सहयोगी Ravish Ranjan Shukla जुड़ चुके हैं। रवीश, मैं इसी बात का जिक्र कर रही थी कि प्रधानमंत्री मोदी का अध्यात्म से कितना जुड़ाव है, इस बात से समझ सकते हैं कि एक युवा अपना घर त्याग कर सन्यासी बनने निकला, आज देश का प्रधानमंत्री है, लेकिन अध्यात्म नहीं छूटा।
जी बिल्कुल, और कई बार वो अपने भाषणों में इस बात का जिक्र कर चुके हैं। कई बार उन्होंने विवेकानंद जी के आदर्शों पर युवाओं को चलने का आह्वान कर चुके हैं। वो बीजेपी का अधिवेशन हुआ था 2013 में, उसमें उन्होंने बाकायदा आह्वान किया था कि हमारे युवाओं को विवेकानंद जी के आध्यात्म, उनकी संस्कृति, उनके दर्शन पर चलने की ज़रूरत है, तभी भारत विश्वगुरु बनेगा। और यही वजह है कि 200 से ज़्यादा चुनावी सभा, रैली और रोड शो करने के करने के बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल शाम को कन्याकुमारी आते हैं और सबसे पहले वो पवित्र मां भगवती अम्मन मंदिर के दर्शन करते हैं। तकरीबन 20 मिनट तक जो है वो पूजा अर्चना वहां पर करते हैं और उसके बाद में यहां से बोट से तकरीबन 500 मीटर की दूरी पर विवेकानंद जो रॉक मेमोरियल है वो आप देख सकते हैं कि तिरुवल्लूर पहले मूर्ति ये है, काफ़ी ऊंची मूर्ति है, ये तकरीबन 60 फीट से ज़्यादा इसकी लंबाई है। उसके बाद में उसके पीछे आप देख सकते हैं कि ये Vivekananda Rock Memorial है, एक मंदिर बना हुआ है। यहाँ पर 9 कमरे हैं और उसी में से एक ध्यान मंडपम का कमरा है, उसमें ध्यान कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तकरीबन 46 घंटे तक वो ध्यान करेंगे। इस दौरान जो आध्यात्मिक उनकी साधना है, इस दौरान वो अन्न ग्रहण नहीं करेंगे, बल्कि फल और तरल पदार्थ वो लेंगे। और ये कन्याकुमारी जो है ये बहुत ही पवित्र माना जाता है, ये त्रिवेणी एक तरीके से मानी जाती है, पवित्र त्रिवेणी इसको कहा जाता है। अगर दूसरी साइड में मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर, तो एक तरफ बंगाल की खाड़ी है, हिंद महासागर है और अरब महासागर, ये तीनों यहाँ पर मिलते हैं। तो इसी के वजह से इसकी जो आध्यात्मिक और इसके जो दार्शनिक महत्व है वो काफ़ी बढ़ जाता है, काफ़ी पवित्र माना जाता है। और ये जो आप विवेकानंद रॉक मेमोरियल देख रहे हैं, यहाँ पर अठारह सौ बानबे में खुद विवेकानंद जी तैर कर यहाँ से 500 मीटर गए थे और उसके बाद में तब मंदिर नहीं था, चट्टान थी वहाँ पर, और उस चट्टान पर जो है वो बैठकर साधना किया था। और फिर अठारह सौ तिरानबे में जब धर्म सभा हुई थी तो उसमें जो भारत के दर्शन है, भारत का जो अध्यात्म है, भारत का जो संस्कृति है, उसका उन्होंने प्रचार प्रसार किया था। और उसके बाद पूरी दुनिया भर को भारत के दर्शन संस्कृति के बारे में और ज़्यादा जानकारी मिली थी। तो ये जो विवेकानंद रॉक मेमोरियल है, इसका एक और नाता है। विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो बनवाया है वो आरएसएस से जुड़े हुए जो रनाडे हैं, उन्होंने इसको बनवाने का जिम्मा लिया था और उनके देखरेख में ये पूरा विवेकानंद रॉक मेमोरियल बना है।
जी।
तो आप कह सकते हैं कि आरएसएस से लेकर और बीजेपी तक में जो है विवेकानंद जी के दर्शन, उनके आ, उनके ज्ञान को बहुत ज़्यादा तवज्जो दिया जाता रहा है और अलग-अलग अधिवेशन में, अलग-अलग चुनावी प्रचार में बाकायदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये बोल चुके हैं।
बिल्कुल, उनके विचारों को का प्रसार प्रचार किया जाता है। बिल्कुल रवीश।